नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से नई वीडियो में। मेरा नाम है विनोद कुमार और आप देख रहे हो अपने चैनल Adventure with Vinod को। तो आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं होंडा की तरफ से आने वाली Shine 100 के बारे में। तो बहुत सारे लोगों ने मेरी पिछली वीडियो को देखा और देख के उनको लगा होगा कि इस वीडियो में थोड़ा सा बाइक में बिल्ड क्वालिटी या उसके बारे में बात की जानी चाहिए। तो, तो आज मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि इस बाइक में ऐसे कौन-कौन से कारण हैं जिस कारण आपको इसको 2023 में नहीं लेना चाहिए या लेने से पहले एक बार देख लेना चाहिए या सोच लेना चाहिए। तो मैं आपको वो सारे रीज़न बताने वाला हूँ। तो जो मुझे लगे पर्सनली वो मैं आपको बता देता हूँ, जो मुझे उसको टच करके या फील करके चला करके मतलब उसको देख करके लगा वो मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। सबसे पहले जो मैं बता दूँ आपको, जो पहला जो बड़ा उसमें मुझे लगा कि उसका जो मतलब डिज़ाइन है वो थोड़ा सा ओल्ड वाली जो सी डी 110 आती थी उसके जैसा कुछ उसका डिज़ाइन है। और उसमें जो बहुत सारी चीज़ें हैं जो वो पहले जैसी मतलब करीब करीब है। फ्रंट की हेडलाइट है, उसमें टेल लाइट है, बस उसमें स्टिकर वगैरह थोड़ा शाइन के लगा दिए गए हैं और 100 सीसी का मतलब नाम उसमें हो गया है कि ये Shine 100 cc हो गई है। तो लेकिन उसकी लुक्स जो है पहले जैसी ही करीब करीब होने वाली सी डी 110 जैसी। रीज़न लगा मुझे वो लगा कि इसमें जब प्लास्टिक जो थोड़ा यूज़ किया है ना, बहुत ज़्यादा मतलब हल्का लेवल का प्लास्टिक यूज़ किया है। कहीं कहीं इसको हाथ लगाने पर ना ये बैंड हो रही थी या मुड़ रही थी, बहुत हल्का सा प्लास्टिक यूज़ हो रखा है इसके अंदर। सो और जो कारण है वो जो होने वाला है वो है कि इसके अंदर आपको ट्यूबलेस टायर अभी देखने के लिए नहीं मिलते। ये तो या तो ये क्रॉस कटिंग के चक्कर में, जो क्रॉस कटिंग होती है उसके चक्कर में इसको क्या कहते हैं ट्यूबलेस टायर इसमें नहीं दिया गया अभी। तो अभी इसमें आपको ट्यूब वाले टायर देखने के लिए मिलने वाले हैं। और जो अगला कारण है वो है कि बाइक का वज़न, बाइक का वज़न बहुत ज़्यादा कम है। कम का मतलब कि इसके कंपैरिजन में और जो बाइकें आती हैं वो 100 केजीज़ के ऊपर होती है, 110 किलो के ऊपर होती है, लेकिन ये 100 केजी के नीचे है। 99 केजी इसका वज़न है, जो कि काफ़ी ज़्यादा मतलब कि कम हो जाता है। अगर आप हल्के फुल्के राइडर हो तो आपके लिए अच्छा होने वाला है। अगर आप बहुत ज़्यादा हैवी मतलब कि थोड़ा सा शरीर से हैवी हो या फिर काफ़ी ज़्यादा तेज़ चलाते हो या थोड़ा सा आप डबल पिलियन के साथ आप चलते हो और हाई स्पीड में, फिर आपको थोड़ा सा दिक्कत दे सकती है स्पीड मतलब हल्की बॉडी और हल्का वजन होने करके। और अगला जो कारण है वो थोड़ा सा इसमें पावर भी थोड़ी सी हल्की सी कम है, ज़्यादा नहीं कहूँगा लेकिन हल्की सी कम है। अभी जब आगे चल के पता लगेगा क्वालिटी इसमें मतलब कि पावर इसमें इंप्रूव हो रही है कि नहीं हो रही, सब आगे जाके आपको पता लग ही जाएगा। लेकिन अभी तो जो इसमें मतलब कि देखने से और थोड़ा सा हल्का चलाने से लग रहा है कि इसमें थोड़ी हल्की सी पावर कम है। और जो इसमें अगली जो प्रॉब्लम है वो होने वाली है इसकी सीट हाइट, सीट लेंथ, जो कि सीट लेंथ थोड़ी सी मतलब कि प्लेटिना वगैरह से अगर कंपेयर किया जाए तो थोड़ा सा इसमें कम मिल जाती है सीट हाइट, थोड़ा सा सीट हाइट थोड़ा छोटा मिलता है। और अगर सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात जो की जाए वो है कि जो इसमें जो आपको प्राइस मिलता है ना, वो जो अपनी सबसे सस्ती वाली बाइक एच एफ डिलक्स आती है, एच एफ डिलक्स से थोड़ा सा प्राइस ज़्यादा मिलता है, लेकिन एच एफ डिलक्स बेटर चीज़ें उसमें ऑफ़र की जाती हैं, काफ़ी ज़्यादा अच्छी चीज़ें होती हैं। डिलक्स बेस्ट हो जाती है Honda Shine 100 के। तो ये थे मेरे पॉइंट की जो कि आपको होंडा शाइन लेने से पहले आपको इन चीज़ों को ध्यान रखना पड़ेगा, या फिर आप ले रहे हो तो इन चीज़ों को आप एक बार चेक करके फिर आप ले सकते हैं। बाइक में वैसे कोई कमी नहीं है, दिखने में लुक वाइज और मतलब अकेले अगर आप सिंगल पर्सन चला रहे हो तो काफ़ी ज़्यादा अच्छी होने वाली है, पर अगर आप उसको बहुत ज़्यादा रफ यूज करने वाले हो तो थोड़ा सा आपके लिए दिक्कत हो सकती है। बाकी प्राइस वाइज बहुत सारी चीज़ें उसमें काफ़ी अच्छी दी गई हैं। तो मैंने आपको सारा रीज़न बता दिया है कि आपको लेने से पहले लेने लेनी है बाइक तो इन सब चीज़ों का ध्यान रखना पड़ेगा। मिलेंगे आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। ऐसी ही वीडियो ढेर सारी मैं आपके लिए बनाता रहूँगा। जाने से पहले वीडियो कर दीजिए लाइक और चैनल कर दीजिए सब्सक्राइब। Bye bye.